हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं राकेश कुमार, स्वागत है आपका Edu eGurukul में। दोस्तों, आज हम जो बात करेंगे वो बिहार daroga SI, ठीक है, बिहार daroga SI को लेकर के हम लोग बात करेंगे, यानी कि किस तरह से हम लोग जो है तैयारी करें और उसकी क्या रणनीति होनी चाहिए। आप एक साल की तैयारी जो आप करते होंगे, पढ़े होंगे दो साल तीन साल, हम आपको शॉर्ट सेक्शन में शॉर्ट क्या-क्या पढ़ना है और किन-किन लेवल से हम लोग को बात करना है और किस पर ज़्यादा हमको फोकस करना है, ये चीज़ जो आप जो देख रहे हैं, ये आठ सेक्शन जो मिलेगा, ये सारा सेक्शन मिल करके आपको बनता है रणनीति। ये जो आपको आज रामबाण जो देने वाले हैं, समझिए कि बिहार daroga का जो हम लोग प्रिपरेशन, जैसे आप लोग देखते होंगे चौबीस छियालीस का हमने जो देखा, उसके बाद अभी बाईस तेरह का जो अभी तो बच्चा जो अभी दो दिन पहले वो लोग का रिजल्ट जो फाइनल सिलेक्शन जो आया है, उसमें जो बच्चों का जो हमने जो प्री में हो या मेंस में हो, जो क्वेश्चन का कलेक्शन जो हमने दिया था, उस क्वेश्चन का कलेक्शन जो है आपको बहुत काम आया होगा। और जो लोग हमसे जुड़े होंगे और जो लोग नहीं जुड़े होंगे वो भी समझ लेंगे। एक वीडियो हम लोग का जो वायरल हुआ था उसमें भी देखे होंगे कि एक बिहार daroga का लड़का जो है उसमें क्वालिफाई किया मेरिट में, तो उसकी क्या रणनीति रही होगी और वो दस साल से तैयारी कर रहा था लेकिन उसको सफलता नहीं मिली। लेकिन एज ए राकेश कुमार अंचल अधिकारी, राकेश कुमार के द्वारा जो है एक मोटिवेट किया गया, उसको पर्सनली बताया गया, उसको ऑनलाइन टेस्ट भी हमारा ज्वाइन किया और बहुत अच्छा उसमें जो है परफॉर्मेंस उसका हुआ। कहने का मतलब है कि अच्छे उसको मार्क्स आए और मेरिट भी बना। तो आपको पढ़ना क्या है, उस पढ़ने के ऊपर जो है हम लोग फोकस तो करेंगे ही, साथ-साथ सिलेबस पर भी हम लोग फोकस करेंगे। या कह सकते हैं कि आप जो है कि अपकमिंग जो नोटिफिकेशन जो आने वाला है बिहार daroga का, हम उसकी बात करेंगे। जैसे देखिए इसमें आठ सेक्शन आपको दिख लिए देख रहे हैं। जैसे गोल, यहीं से हम स्टार्ट करते हैं। गोल की बात करें, गोल मतलब होता है लक्ष्य। आपकी लक्ष्य क्या है? अगर आप मान लीजिए कि बिहार daroga की तैयारी कर रहे हैं तो बिहार daroga की स्ट्रेटजी बनाइए। ये आपका गोल हो गया। ये focus, I mean to say that कि किस पर किस पर हमको फोकस करना है। जैसे मान लीजिए हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमिक्स है, साइंस में तीन पोर्शन है, हिस्ट्री में तीन पोर्शन है, मिसलेनियस भी है, एक साइंस एंड technology भी है, करंट अफेयर्स भी है, मैथ्स भी है, कुछ रीजनिंग सेक्शन भी है। तो फोकस क्या करना है ये हमको देखना होगा। दूसरा चीज़ की मान लीजिए कि आपको मैथ्स का सेक्शन है, मैथ्स में बहुत सारे चैप्टर हैं, लेकिन आपको पढ़ना क्या है, मान लीजिए हिस्ट्री में तीन सेक्शन है, एंशिएंट भी है, मेडाइवल भी और मॉडर्न भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अगर आता है तो जाहिर सी बात है मॉडर्न से ही आता है। तो हमको ये अचीव कैसे करेंगे, किन किन सेक्शन को पढ़ेंगे, कौन कौन सी बुक को पढ़ेंगे और कम से कम समय में एक बेहतर तैयारी कैसे होगी, ये सब सारे चीज़ आपको देखने होंगे। आप गोल भी बना लिए, लक्ष्य भी बना लिए, फोकस भी कर रहे हैं, थिंकिंग आपका हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए कि जो हम सेक्शन पढ़ रहे हैं, चाहे वो मैथ्स पढ़ रहे हो, चाहे वो रीजनिंग पढ़ रहे हो या इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो, एनीबडी लेफ्ट कोई भी अगर सेक्शन अगर पढ़ रहे होंगे तो निश्चित तौर पर जो उसका पॉजिटिव लेकर के चलना होगा कि जो हम पढ़ रहे हैं वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और जो हम पढ़ रहे हैं वो लगे कि हाँ हम जो पढ़ रहे हैं वो एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से हम पढ़ रहे हैं। तो पॉजिटिव नो निगेटिव। पढ़ते पढ़ भी रहे हैं, तैयारी भी कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट भी बना रहे हैं, कोचिंग क्लास भी कर रहे हैं, लेकिन आपके मन में क्या है कि निगेटिव धारणा है, तो वो सब निगेटिव धारणा आप बिल्कुल जो है भूल जाइए। खास करके राकेश लाल से, राकेश लाल से अगर आप जुड़े हुए हैं तो निश्चित तौर पर जो है आप भुला जाइएगा। Seven five four one eight three four three और जीरो थ्री, एक नंबर भी आपको दे देते हैं, nine nine three one eight four three two six three भी, ये दो नंबर भी आपको हम दे देते हैं, ताकि किसी भी तरह का आप मान लीजिए कि ए, आपको तैयारी करना है, प्रिपरेशन करना है, हम लोग आठ अगस्त से एक नया बैच, बैच भी लॉन्च कर रहे हैं, जो है बहुत सारे बिहार daroga के बच्चे जितने भी अभी मेरिट में क्वालिफाई जो मैक्सिमम जो बच्चों का रिजल्ट हुआ, लोगों ने देखा, Edu eGurukul का जो रुझान जो रहा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा, इसलिए बच्चे लोग जो है हमेशा अब ये कॉल करके बोल रहे हैं कि सर बैच कब से आएगी, इसलिए आपको आठ अगस्त नोट कर लीजिएगा, आठ अगस्त से बिहार daroga की बैच आ रही है और बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग तैयारी करेंगे। जिसको आपको ऐड करना होगा उसके लिए प्रॉपर में हम लोग बता देंगे, उसका वीडियो भी आप लोग बता देंगे, एप्लीकेशन के थ्रू हम लोग क्लास करेंगे, और ये नंबर है आपका हेल्पलाइन नंबर है। ओके, दूसरी बात, आपका पॉजिटिव तो थिंकिंग की मोटिवेशन भी आपको होनी चाहिए, मोटिवेट भी कोई करने वाला आपको होना चाहिए। अगर मोटिवेशन नहीं आएगा तो आपका बिलीफ कमजोर पड़ जाएगा, विश्वास कमजोर पड़ जाएगा। तो बहुत सारे बच्चों में क्या होता है कि प्रिपरेशन करते हैं, तैयारी करते हैं, अच्छे अच्छे बुक, बुक का जो है सिलेक्शन नहीं कर पाते हैं। बुक्स भी अगर मान लीजिए आपको लिए तो आप किस लेवल से हमको पढ़ना है ये सब आपको पता ही नहीं चलेगा। उसके बाद क्या होता है कंपटीशन। देखिए बिलीव तो यहाँ, यहाँ पर क्या है कंपटीशन है, उसमें प्लानिंग है, प्लानिंग, उसके बाद आपका विजन है। ये आठों सेक्शन मिल करके आपकी क्या बढ़नी है, एक रणनीति बनती है जिसको स्ट्रेटजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एक स्ट्रेटजी बोलते हैं। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि सबसे पहले पॉइंट टू पॉइंट पर हम लोग बात करें कि हम करें या न करें, एग्जाम दें या न दें। पहला नंबर मान लीजिए, देखिए यहाँ पर हम मान लीजिए कर दें, लिख देते हैं एग्जाम दे या न दे। ओके, अब देखिए यहाँ पर पॉइंट ये दृष्टिकोण से यहाँ निकलता है कि अगर मान लीजिए सपोर्टेड आपकी तैयारी अगर अच्छी नहीं हो, आप न्यू हैं, आप न्यू मान लीजिए कि नोटिफिकेशन है, फॉर्म फिल कर दिए, पार्ट थर्ड जैसे ही आपको हुआ, तो इसमें क्या है कि बॉन्डेशन नहीं है कि आपको कितना बार एग्जाम देना है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो इसलिए मतलब है कि आपका फॉर्म जो आएगा फिल करेंगे ही, लेकिन फिल करने से नहीं मतलब है। आप यहीं पर एक पहला यहाँ पर क्वेश्चन आपसे राइज होता है कि एग्जाम दे या ना दे, I mean to say that कि आपकी तैयारी जो है उसके लेवल की है या नहीं है। अगर मान लीजिए आप एग्जाम दिए, आप क्वालिफाई प्री में ही नहीं कर पाए, तो अगर आपको लगेगा कि वहाँ से थोड़ा सा आपका जो है ऐसा फील होगा कि हमने बहुत बुरा किया, इस बार एग्जाम नहीं देना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं है, हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग लेके चलिए, सीखनी चाहिए, हमेशा हमेशा सीख रखनी चाहिए, तभी जाके होगा। दूसरा सेक्शन क्या है कि मान लीजिए आप आध कचरे में पड़े हुए हैं, है ना, जैसे मान लीजिए सपोज कि आप हिस्ट्री आपकी मजबूत है, पॉलिटी आपकी मजबूत है, मिसलेनियस आपकी मजबूत नहीं है, करंट आपकी मजबूत नहीं है, तो आप अध कचरे में पड़े हुए हैं कि एग्जाम देंगे, होगा ना होगा, लेकिन बेहतरीन उसका है कि आप उसको सबसे पहले जो है क्या करेंगे कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी और जितने भी आपको सिलेबस है, पिछला बार हमने मेंस में जो ऐसे ऐसे क्वेश्चन का कलेक्शन दिए थे जो आपको हम एग्जाम्पल के तौर पर देंगे भी, तो जैसे अश्वेथलिंग कप का संबंध किस खेल से, डायरेक्ट मेरे क्वेश्चन जो है राजेंद्र सिंह का संबंध, जैसे बाबा आमटे वगैरह पढ़े होंगे ना, जैसे बाबा आमटे पढ़े होंगे, आपको अरविंदो घोष का नाम पढ़े, और आश्रम का नाम पढ़े होंगे, ये सब सेक्शन जो आप जो देखे होंगे, इस क्या है कि आपको चलता फिरता क्वेश्चन है, लेकिन 20% क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको जल्दी बुक्स में मिलेगा नहीं। तो ये सब क्या है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आपको हम बता रहे हैं, उसको भी ध्यान देंगे आप लोग। जैसे हम क्वेश्चन भी लिखे हुए हैं, क्वेश्चन का कलेक्शन भी मेरे पास है। जैसे सपोर्ट डेट मान लीजिए कि अभी हमने कहा भारत माता नामक प्रसिद्ध जो पेंटिंग है उस कौन से चित्रकार के द्वारा लिखा गया, नहीं, बनाया गया, पेंटिंग किया गया। आपको थोड़ा सा समझने में थोड़ा सा लगेगा। जैसे लोसांग उत्सव, लोसांग उत्सव जो है आपको लगेगा। भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental arts की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो आपको सुनने में लगेगा, लगेगा हाँ हम पढ़े हैं, ये बनाए, बी बनाए, सी बनाए, डी बनाए। एक देखिए, एक रणनीति जब आप बना करके पढ़ेंगे, जैसे बिहार daroga में हमने प्री में जो बच्चों को जो हमने क्वेश्चन जो दिया, प्री में हमने जा करके बच्चों को इकसठ पॉइंट थ्री आपको कटअप भी जो दिए, और मेंस में भी जा करके सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव जो कटअप जो हमने दिया था। तो कहने का मतलब यह है कि क्या है ये, ये एक अनुभव है। हम आपको अनुभव देते हैं, अनुभव आपको शेयर करते हैं, और अनुभव के आधार पर ही आज तक जो प्रेडिक्शन जो भी मेरा हुए हैं वो मेरा हंड्रेड परसेंट सही हुए हैं, हंड्रेड परसेंट एकदम ध्यान रखिएगा। ये भी जाकर के आप प्री में आप लोग देखेंगे 61.3 के जगह पर 61.5 पर रिजल्ट हुआ था, 74.5 के जगह पर 74.7 पर रिजल्ट हुआ था मेंस का। तो ये कहाँ से मिलता है कॉन्फिडेंस? आपसे मिलता है हमको।
एक्चुअली हम भी जो तैयारी किए हुए हैं, आज मान लीजिए कि railway में, एसएससी में, बैंक में, एलआईसी में, बिहार गवर्नमेंट में जॉब करते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो अनुभव तो होगा ही कि क्वेश्चन आते कहाँ से हैं, आएंगे कहाँ से, है ना। अब यही क्वेश्चन आप जाने कि Indian Society of Oriental Arts, I mean to say that Rabindranath Tagore. तो रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में एक बार अगर बायोग्राफी अगर आप खींच लेंगे, जैसे भारत के नहीं बल्कि एशिया कॉन्टिनेंट के पहले ऐसे शख्स थे जिनको जाकर के नोबेल पुरस्कार मिला। अब आप भारत में याद किए हुए हैं, भारत में खूंज रहे हैं, अब आपको दे देगा कि एशिया कॉन्टिनेंट में भारत के, सॉरी, एशिया कॉन्टिनेंट में नोबेल पुरस्कार विजेता इनमें से कौन थे, तो क्या करेंगे आप? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान जो है कीबुली लामजाओ भारत के किस राज्य में है, क्या करेंगे आप? भारत में नहीं देगा, विश्व की बात कर रहा है। आपके दिमाग जो है वहां पर क्या होगा, कंसंट्रेट नहीं कर पाएगा। अब ए मारे कि बी मारे, जैसे मेंस में दिया था कि इनमें से किस अधिनियम के तहत जो है व्यापारिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया था, तो बहुत लोग 1813 भी मारा, 1833 भी मारे। कंफ्यूजन, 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 थोड़ा सा वही लड़का लोग को ब्रेक लगता है एक नंबर दो नंबर पॉइंट पर। तो आपको ब्रेक न लगे इसलिए Strategy अपनाइए। Strategy जब आप अपनाएंगे तो निश्चित तौर पर जो है आपकी बहुत बढ़िया अचीवमेंट होगी। और पिछला बार नहीं बल्कि चौबीस छियालीस से लेकर के बाईस तेरह जो हमने प्री, प्री में और मेंस में जो हमने क्वेश्चन का जो कलेक्शन जो दिया था, हमारे बच्चे मैक्सिमम जो है कि क्या करते हैं कि प्रैक्टिस तो साथ में कराते ही हम लोग, सॉल्यूशन भी देते हैं। मेरा दो चार वीडियो बिफोर भी आप देख लीजिएगा कि उसकी क्वालिटी क्या होती है। तो हम आपके लिए एक बहुत सुटेबल बैच लेकर के आ रहे हैं जिसमें बिहार daroga की तैयारी करनी होगी। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस बात का रखना है कि हमको कौन-कौन सी सेक्शन पढ़ना है। मान लीजिए सपोर्टेड आप हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, हिस्ट्री में ज्योग्राफी है, सॉरी आपका एंसेंट है, मेडाइवल है, मॉडर्न है। मेडाइवल में भी आपको पढ़ना है कौन-कौन सा सेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लोधी वंश है कि खिलजी वंश है कि गुलाम वंश है, तो ये ध्यान देना होगा हमको। कर है, जजिया कर है, जकात कर है, खराज भी कर है, तो कौन इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न में चले जाएंगे, कहाँ से कहाँ जो है 1885 से लेकर के आपको 1947 के मध्य है, उसमें भी गांधी जी का आगमन होता है, Gandhi ji that is very important. तो कहने का मतलब ये मेरा कि जब तक से आपका क ख ग घ सीखेंगे नहीं तो क से कमल सीखने लिख नहीं पाएंगे। तो आप पढ़िए, पढ़े हुए हैं, फ्रेशनर के तौर पर जो है आपको हम बता रहे हैं, अब उसको समझिए। अब मान लीजिए सपोर्ट डेट कि मान लीजिए कि टारगेट Score आपकी क्या होगी, ये भी तो लेके चलना है। टारगेट Score मान लीजिए कि क्या होगा, टारगेट का क्वेश्चन क्या होगा, तो प्रतिदिन जो है क्या करेंगे आप, टारगेट स्कोर लेके चलते हैं। इसमें 100 क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम्स में। अब बताइए कि 100 में से कितना क्वेश्चन अगर हम बना देंगे कि मेरा रिजल्ट हो जाएगा, और कितना क्वेश्चन छोड़ देंगे जो आपका वीक है, लगता है ये हमको नहीं पढ़ पाएंगे, छोड़ने में ही भलाई है। तो target that is very important. एक दो टारगेट हो गया, एक तो आपका सब्जेक्ट का टारगेट हो गया और एक आपका टाइम का टारगेट हो गया, आपको कितना टाइम में जो है उसको हमको कवर करनी है। तो दोनों सेक्शन से टारगेट बनाइए। टारगेट अभी भी आपके पास समय है। daroga एग्जाम जब नोटिफिकेशन जब आएगा तो ज़्यादा समय नहीं देता है आपको। अगस्त में नोटिफिकेशन जो है लास्ट मंथ में आ जाए या आपको सितंबर के फर्स्ट वीक में आ जाए। लेकिन, लेकिन एग्जाम कब होगी? चौबीस छियालीस प्री का एग्जाम हुआ था दिसंबर में, बाईस तेरह एग्जाम हुआ था दिसंबर में। इस बार जो आपको लगभग जो है कि तेईस सौ चौबीस सौ के आसपास जो नोटिफिकेशन जो आने वाला है बिहार daroga का, यानी कि बिहार एसआई का, सब इंस्पेक्टर का, सार्जेंट का, उसका भी एग्जाम आपको दिसंबर में ही लेगा। आप चूज कर लीजिए, ये जुलाई खत्म हो रहा है, आपके कितने मंथ आपको बचे? Seven month, I mean to say पाँच महीना। पाँच महीना में आपका फॉर्म फिल भी करना है, तैयारी भी करनी है। और दोस्तों एक बार और चीज़ है कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर क्या करेंगे कि आप लोग जो है थोड़ा सा आप जो है फील्ड ग्राउंड में भी थोड़ा सा रोज़ प्रैक्टिस करिए, क्योंकि हम इस बार हमारा, उम, मैक्सिमम बच्चा जो है ना अच्छे नंबर आए थे, तिरासी पचासी, माने एटी प्लस मैक्सिमम बच्चों का आया, लेकिन वो फिजिकल जो है नहीं कर पाने के चलते जो है वो क्या हुआ, आउट ऑफ मेरिट, ठीक है ना, वहाँ तो क्वालिफाई ही नहीं किया, फिजिकल ही नहीं क्वालिफाई किया, तो मेरिट की तो दूर की बात है। अब तो आप लोगों को समझ गया होगा कि कितना नंबर लाना है। हम आपको दोनों स्कोर बता दिए, प्री का भी बता दिए और मेंस का भी बता दिए। हमको आज मान लीजिए कि बिहार में कौन लोग जानता है, किस लिए जो लोग जानेगा, हम कौन हैं, तो कहने का मतलब है कि आप एक स्टूडेंट हैं, आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव वे होनी चाहिए, रास्ता। उस मार्ग को हमने जाके दिखाया, क्योंकि हम अभी तक छः महीना से लगातार जो है कोशिश कर रहे थे यूट्यूब चैनल पर। जब से आपका बिहार daroga जो आपका बाईस तेरह जब प्री जो हुआ, मेंस जो हुआ, उसमें हमने लगातार जो है आप लोगों को मोटिवेट भी किए, पढ़ाई भी, ऑनलाइन टेस्ट भी लिए, क्लास भी लिए। उसका आपको रिजल्ट्स भी आपके सामने आपको दिखते होंगे। कोई ऐसा जिला नहीं है जहाँ कि मेरे बच्चे जो है कि क्वालिफाई नहीं किए हुए हैं। तो जिस लेवल से भी है, जहाँ से भी है, आप लोगों को थोड़ा सा आपको मेहनत करनी चाहिए, ठीक है। अब है कि टारगेट सेगमेंट। अब देखिए अगला आपका पॉइंट है टारगेट सेगमेंट, है ना। टारगेट सेगमेंट, इसको समझते हैं। टारगेट सेगमेंट, टारगेट सेगमेंट का मतलब यह है कि इसमें क्या-क्या होना चाहिए, टारगेट क्वेश्चन माने क्या-क्या इसमें होंगे, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि सोर्सेज क्या है, क्या मत सोर्सेज का मतलब क्या है कि नोट्स है, कि PRACTICE SET है, कि बुक्स है, है ना। टारगेट सेगमेंट में यही सब आएंगे। क्या क्या हम पढ़ें। आपको, आपको मैगजीन अगर मान लीजिए मंथली मैगजीन अगर पढ़ना हो तो उस मंथली मैगजीन में आपको देखना होगा कि हमको क्या पढ़ना है। करंट के लिए कौन सा बुक जो है कि सिलेक्टेड पीडी यानी पीडी हो गया, प्रतियोगिता दर्पण हो गया, क्रॉनिकल हो गया, दृष्टि का हो गया, आपको घटना चक्र का हो गया, परीक्षा मंथन का हो गया, बहुत सारे मार्केट में आते हैं। तो सबसे पहले जो है कि सोर्सेज आपको ढूंढना होगा कि इसकी बेहतरीन तैयारी करने के लिए हमको क्या-क्या होनी चाहिए। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल अगर बात करते हैं तो दोस्तों देखिए, रिजल्ट जो होता है खास करके बिहार daroga प्री का रिजल्ट हो या मेंस का रिजल्ट हो, उसमें आपको 100% जो है मिसलेनियस क्वेश्चन को ढूंढना होगा, मिसलेनियस क्वेश्चन को पढ़ना होगा। और सिर्फ जो है आप लोगों का पसंदीदा जो बुक है उस बुक से काम चलने वाला नहीं है, उससे कुछ अलग हटिए। जैसे आप मान लीजिए सपोर्ट डेट है, कुछ जनरल आप, अ, ड्रेस पहनते हैं, है ना, ड्रे-, जनरल ड्रेस पहनते हैं, लेकिन जैसे ही ओकेजन जब होता है, शादी विवाह होती है, एंगेजमेंट होता है, तो देखते हैं ना आप लोग क्या पहनते हैं, एकदम पूरा सूट बूट में एकदम कि भाई हम जो टिप टॉप में रहे ताकि लोग हमको अच्छा कहें। तो आप जस्ट लाइक उस ओकेजन समझिए कि मेरा एक सब, सबसे बड़ा ओकेजन क्या है, एसआई का प्री है, एसआई का मेंस है, यानी कि हम वहाँ पर बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस करने के लिए मूड में जाए। अगर कोई भी स्ट्रेटजी जब अपनाइएगा, बेहतरीन से बेहतरीन स्ट्रेटजी जब अपनाइएगा, तो निश्चित तौर पर आपको बहुत बड़े फायदे होंगे। और ये जो आठ जो सेक्शन जो बताए, अगर माइंड में अगर डाल लीजिएगा, राकेश लाल का पढ़ाया हुआ स्टूडेंट एक जॉब नहीं, चार चार पाँच पाँच जॉब जो है आज लेकर के लड़का लोग खड़ा है। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों से यही हम रिक्वेस्ट करते हैं कि विद इन सिक्स मंथ जो है केवल आप हमसे क्लास कर लीजिए रेगुलर। हालांकि मैं यूट्यूब पर जो है लगातार कभी क्लास लिया नहीं, लेकिन जो भी अभी कोशिश कर रहे हैं, जैसे बिहार सचिवालय सहायक का जो लगातार हम क्लास ले रहे हैं, तो उसमें देखते हुए कि मेरी कंटेंट क्या है, उसमें जो है कि आपको रणनीति भी बना रहे हैं, बता रहे हैं आपको बुक्स भी। इसमें जीरो लेवल से हम स्टार्ट किए हुए हैं, सोच लीजिए इसमें जीरो लेवल है ना, तो आपको समय नहीं देगा बिहार daroga, आपको समय देने वाला नहीं है। जैसे ही आपकी नोटिफिकेशन आएगी विद इन वन मंथ जो है आपको फॉर्म फिल करने का समय देगा और आपके पास तीन महीना मुश्किल से आपके पास समय होंगे। अब आप सोच सकते हैं कि उस तीन महीना में हमको क्या पढ़ना होगा। मैं आपको जो है एज ए राकेश लाल, ठीक है, अंचल अधिकारी, मैं आपको स्ट्रेटजी पूरी की पूरी बताते हुए आपको फोकस कर रहे हैं। अब मान लीजिए साइंस के बैकग्राउंड की बात कर रहे हैं, साइंस का देखे होंगे कि हम जो है जैसे मान लीजिए फिजिक्स में है, फिजिक्स में क्या है कि सेक्शन आपका लगभग जो है पचपन से साठ सेक्शन पढ़ना है। पचपन से साठ सेक्शन में आपको पचपन पाँच साठ नहीं पढ़ना है, दस से बारह ही पढ़ना है। बायोलॉजी में आप जाइएगा उसमें भी लगभग साठ सत्तर सेक्शन है, ठीक है ना। तो उसमें क्या है कि सेक्शन जैसे आप लोग देखिएगा मेरे यूट्यूब चैनल पर जो है आपको फिजिक्स का और लगता है कि वो बायो का हम डाले हुए हैं और आपका हर सब्जेक्ट का हम डाल देंगे, ऐसा नहीं है। तो उसको क्या करेंगे कि उसमें भी आपको सेक्शन 10 से 12 सेक्शन आपको देखना होगा कि उसमें क्वेश्चन किस लेवल से और कैसे कैसे आते हैं। मान लीजिए हिस्ट्री है, हिस्ट्री में तीन सेक्शन है आपका, उसमें तीन सेक्शन में जैसे सपोर्टेड मान लीजिए कि आपका एंसेंट है, मेडाइवल और मॉडर्न है। आपसे पूछा जाए कि भारत में पहली बार जो है ब्राह्मणों से भी जजिया कर जो है किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था, ये क्वेश्चन जो है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब है कि जजिया कर, जजिया कर जो है सबसे पहले किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था और जजिया कर क्या है, तो क्वेश्चन है एक, लेकिन पूछने का तरीका क्या है अनेक। अकबर भी जाकर के जजिया कर को बैंड कर दिया था, पुनः जाकर औरंगजेब चला दिया था। तो कहने का तात्पर्य है मेरा दोस्तों कि आपको जब तक से पता नहीं रहेगा कि किस सेक्शन से हमको पढ़ना है और किस लेवल से हमको पढ़ना है, तो उस तरह से आप नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आपको एक अच्छे जो है गुरु की तलाश होनी चाहिए, या एक अच्छे जो है सीनियर आपके दोस्त होनी चाहिए, या एक अच्छे जो है आपका एक ग्रुप होनी चाहिए। जैसे बैंड बाजा देखते होंगे, हर बैंड बाजा में क्या है कि हर साजो सामान अलग-अलग होता है। बैंड बाजा देखते हैं ना, जैसे आप लोग शादी विवाह में बैंड बाजा देखते होंगे, तो कोई जो है कि उसमें, अ, पिनाक बजा रहा है, तो कोई जो है पीढ़ी पीढ़ी बजा रहा है, तो कोई ढोलक बजा रहा है, तो कोई तबला बजा रहा है, कोई नगाड़ा बजा रहा है। वो सारा मिल करके क्या करते हैं, एक अच्छा धुन बनता है। एक अच्छी धुन बनेगी और लगेगा कि हाँ ये लोग का बैंड जो बाजा जो बज रहा है बड़ा माने अच्छी तरीके, कहने का मतलब वो भी एक, एक स्ट्रेटजी अपनाया है। उसी टाइप से आप जो है एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको हिस्ट्री भी अच्छी होनी चाहिए, पॉलिटी भी आपकी अच्छी होनी चाहिए, ज्योग्राफी भी आपको अच्छी होनी चाहिए, साइंस में यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो भी अच्छी होनी चाहिए, इकोनॉमिक्स भी आपको अच्छी होनी चाहिए, और आपको जो है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी अच्छी होनी चाहिए, मिसलेनियस भी अच्छी होनी चाहिए, करंट अफेयर्स भी आपको अच्छी होनी चाहिए। तो निश्चित तौर पर जो है आप उसको सबसे पहले आप बैकग्राउंड को समझिए। जिस दिन आप बैकग्राउंड को समझ गए, वो समझिए कि आपके लिए daroga जो है कदम चूमेगी, आपके पास दौड़ करके आएगी। daroga, daroga जो है ना वो आपके पास जो है दौड़ करके आएगी। ठीक है, बहुत सारे सेगमेंट्स हैं, सेगमेंट्स, सेक्शन उसको बोलिए चाहे सेगमेंट्स बोलिए, तो बहुत सारे आपके पास सेगमेंट्स हैं पढ़ने के लिए, लेकिन जो सेगमेंट्स आपको चाहिए वो चीज़ आप ऑब्जर्व कीजिए। जैसे मान लीजिए कि इंटरनेशनल प्राइज है, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, तो अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार बहुत सारे पुरस्कार हैं, लेकिन उसमें दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि कौन सा एग्जाम में बार बार आता है, उसको हम लोग फॉलो करेंगे, है ना। अब मान लीजिए कि भारत रत्न है, पद्म भूषण है, पद्म श्री है, पद्म विभूषण भी है, है ना। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल करके आपको मेजर ध्यानचंद के नाम पर जो खेल रत्न कर दिया गया। तो ये क्या है, ये करेंट भी हो गया, एक GS भी हो गया। तो करेंट का लेवल जो होता है वो क्या है कि सबसे उसका तार जो जुड़ा होता है उसका GS ले होता है, और वहां से उठाइए या और यहाँ ला करके पटक दीजिए।
तो आपको पढ़ने का एक तरीका बता रहे हैं और उसको आपको फॉलो करना होगा अपने हर लाइफ में। और दोस्तों स्टूडेंट का जो है ना पढ़ने का जो समय जो होता है, मान लीजिए एक तरीका सीखना होगा बहुत ज़रूरी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि वो ग्रुप बना लेते हैं, आठ बच्चों का दस बच्चों का ग्रुप बनाते हैं, अच्छी बात है, लेकिन ग्रुप भी बनाना चाहिए तो आपको देखना होगा कि वो ग्रुप मेरे लायक है या नहीं। हम आपको बता देते हैं अपनी थोड़ा सा एक मिनट के बारे में। हमने जब इसकी तैयारी जब स्टार्ट किया था तो मेरी हिस्ट्री बैकग्राउंड बड़ा अच्छा था, मैंने पढ़ने की जो कंपटीशन की भावना के दृष्टिकोण से जब तैयारी हमने किया तो हम जब गए, उसका नाम था टॉपर्स क्विज क्लब, उसका नाम ही था टॉपर्स क्विज क्लब। पटना में जो बड़े भैया भैया लोग सीनियर लोग थे, वो लोग जाकर के उसमें हम भी गए। हमसे सबसे पहले परिचय पूछा गया, आप क्या करते हैं, कहाँ घर है, क्या आपकी अच्छी सब्जेक्ट ही है। तो वहाँ जब हम गए तो बहुत सारे अच्छे अच्छे मैंने भैया लोग थे, सीनियर जो थे, और उसमें दो तीन क्वेश्चन हमसे पूछा लो, दो तीन का मैंने आठ दस धड़ाक धड़ाक लोग पूछा, जिसमें से दस आठ दस में से हम लगता है आठ नौ क्वेश्चन का जवाब दे दिए थे। तो मुझे ऐसा लगा कि जो चीज़ हम जानते हैं वही लोग पूछ रहा है। हुआ क्या कि हम उस ग्रुप में जो है आठ दिन दस दिन गए, देखे ग्रुप, फिर बाद में लगा कि हमारे लायक ये ग्रुप नहीं है, इसलिए हम उस ग्रुप को क्या कर दिए, छोड़ दिए। लेकिन उस ग्रुप से हमको बहुत कुछ सीखने को भी मिला था, बहुत कुछ सीखने को मिला, क्योंकि कुछ ऐसे ऐसे उटपटांग उटपटांग क्वेश्चन जो डालता था लोग, जो फ्यूचर में ना कभी आया है, ना कभी आएगा, ना आने की कभी संभावना है। तो दोस्तों आपको मैं बता रहा हूं, इसलिए आपको जो है इसमें क्वेश्चन जो आपको ऑनलाइन टेस्ट भी होंगे, ऑनलाइन क्लास जो हम लोग लेंगे, ऑनलाइन टेस्ट भी अभी बिहार सचिवालय सहायक का हम लोग का चल रहा है, B S S C G L का क्लास भी चल रहा है, टेस्ट भी चल रहा है। दस टेस्ट हो गए वीक में, दो, दो टेस्ट चल रहा है सप्ताह में, दो टेस्ट। आपका भी daroga का साथ साथ क्लास भी चलेगा और टेस्ट भी लेंगे। कारण क्या है कि आप जानते हैं क्रिप्स मिशन, क्रिप्स मिशन भारत में कब आया था, तो सब लोग जानते हैं कि 1942 में आया था। लेकिन हम डाल देंगे कि वही क्वेश्चन को इन 1942 के बारे में इनमें से कौन सा कथन जो है सत्य है, तो क्या करेंगे आप। 1942 में क्रिप्स मिशन भी भारत आया था, है ना। 1942 में जाकर क्या भारत छोड़ो आंदोलन भी हुआ था, है ना। उसी समय जाकर के भारत का वायसराय भी बदल गया था। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं आपको, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। तो कौन सा कथन सत्य है, कौन सा, मैंने क्वेश्चन का पूछने का लेवल हट गया वहां से। तो ये कहने का मतलब ये है कि आप उसको सबसे पहले जो है अचीव कीजिए। अब मान लीजिए कि आपको दे देंगे, जैसे आपको एग्जाम में आता भी था, आया भी था, Kheda movement, Ahmedabad movement, Nehru report, और इधर हो जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा चौदह सूत्री मांग, और इधर बस रहेगा। तो जब तक से आप जानेंगे नहीं कि कब हुआ था, इसकी क्या खासियत थी, एक माइंड में एक छाप छोड़ दीजिए।
ज्योग्राफी में कभी भी इस तरह टर्म वा, टर्म वाला क्वेश्चन नहीं पूछता है, ध्यान रखिएगा। पॉलिटी में नहीं पूछता है, जब भी पूछेगा आपको हिस्ट्री में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछते हैं, ज़्यादातर मैक्सिमम क्वेश्चन उसको पूछता है। और फिर आपका मिसलेनियस, मिसलेनियस जिस भाईजान का, जिस स्टूडेंट का मिसलेनियस अगर कमज़ोर होगा तो निश्चित तौर पर जो है आपकी वो कभी भी कोई भी कंपटीशन आपकी नहीं निकल सकता है, मेरा दावा है। क्योंकि आपका मिसलेनियस से ही जाकर करंट उत्पन्न होता है। जैसे सपोज डेट जब हमारा ओलंपिक गेम जब स्टार्ट हुआ था तो उस क्या था, उस समय करंट था और इतिहास बन गया। आज ओलंपिक गेम कहाँ होगा, उसके मस्कट क्या है, भारत जो है फलाना ओलंपिक गेम में कितना पदक जीते, भारत की प्रथम महिला ओलंपिक पदक जीतने वाली कौन है, मैन कौन है, भारत में ओलंपिक गेम हुआ है कि नहीं, तो भारत के दृष्टिकोण से जो है जाके वर्ल्ड में घूमना होगा। तो दोस्तों कहने का हमारा मतलब यही है कि आप लोग को क्या है कि ए टू जेड अगर आपको तैयारी करनी है, मेहनत करनी है, तो इस पूरे गोल को, फोकस को, positive motivation, belief, competition, planning और विजन, और सब ये मिल करके क्या बना आपका स्ट्रेटजी। तो स्ट्रेटजी बनाने के लिए आपको जो है स्वयं जो है इसमें अपने स्तर से भी बीस परसेंट को जोड़ना होगा। हो सकता है कुछ पॉइंट्स मेरे से, मुझसे छूट गया हो, जो मेरे अनुभव थे, जो मेरे अनुभव रहे हैं, ये सब सारा चीज़ हम शेयर कर किए आपके सामने। और जितने भी हम लोग का, अ, ऑनलाइन टेस्ट होगा, ऑनलाइन क्लास होगा, उसमें क्वेश्चन का लेवल भी देंगे। तो निश्चित तौर पर दोस्तों ये जो वीडियो जो आपको जो दी है कि तैयारी कैसे करें, तैयारी करने से पहले जो है क्या-क्या हमको देखना है, कौन-कौन सा बुक्स का सिलेक्शन करनी है और कौन-कौन सी आपका इंपॉर्टेंट जो है कि सेक्शन पढ़ना है। तो मेरा वीडियो जो है बुक्स मार्केट में बहुत सारे हैं, लेकर के उसको पढ़िए, और लेकिन क्या सेक्शन पढ़ना है उसको आप वीडियो मेरा आप देख लीजिएगा, जिसमें आपका जगह अथी फिजिक्स आपको डाल चुके हैं, बायो आपको डाल चुके हैं, अगला जो है आपका पॉलिटी डालेंगे, क्योंकि पॉलिटी से भी क्वेश्चन जो है आपको सात आठ क्वेश्चन आपके एग्जाम से आते हैं। bpsc में लगभग जो है पंद्रह क्वेश्चन आते हैं। तो निश्चित तौर पर आपको ये वीडियो जो है पसंद आएगा। और अगला जो सेक्शन हमारी जो होगी इसके लेकर के, बिहार daroga को लेकर के, वो बहुत ही ज़बरदस्त होगा। इसलिए आशा करते हैं कि अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद अगर आया होगा तो निश्चित तौर पर जो है अपने ग्रुप्स में एकदम शेयर करेंगे और अपने दोस्तों को भी बताएंगे कि किस लेवल से आपको पढ़ना है। और बेहतर तैयारी, एक साल की तैयारी आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच से सिक्स मंथ में आपको राकेश लाल तैयारी करवाएंगे। उसके लिए आपको मेरा दो चार वीडियो देखना होगा। सबसे पहले आपके अंदर जो बताए ना कि बिलीफ, पहले अपना अंदर विश्वास जगाइए आपकी उसके लायक हम हैं या नहीं। तो अगर इस बात को अगर फॉलो किए, चूँकि अपना अनुभव हम पर्सनली जो मेरा अनुभव है वही अनुभव आपके हम साथ शेयर किए हुए हैं, और इतना अगर सेक्शन आपके माइंड में अगर नाचने लगेगा तो कोई भी आपको जो है daroga बनने से रोक नहीं सकता है।
ठीक है, एक मामूली जो है गरीब ठेला चलाने वाला का बच्चा जो है आज हमसे जुड़ा वो बेचारा daroga बना। इसकी एक माँ जो है सिलाई करने वाली, उसकी माँ जो है सिलाई करने वाली की माँ, जो बक्सर की बात मैं कर रहा हूँ, वो उनका बेटा जो है daroga बना। पेपर में आप लोग पढ़े होंगे हसपुरा का राहुल प्रकाश, अरवल का आपको बताए थे चंदन, ठीक है, फिर आपको विनोद कुमार और सहरसा। तो ये सब क्या है ना कि थोड़ा माइंड में चलते रहता है। I mean to say that कि वो लोग प्रोवर्टी से वहाँ तक आया है, गरीबी से वहाँ तक आया है, एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी लेकर के वहाँ पर आया है। नहीं तो बहुत सारे क्या होते हैं, जैसे ही आपकी नौकरी जब होने वाली होगी तो उसमें लड़का घबरा जाता है, सर हम क्या करें। अब करता क्या है लोग, वो लोग क्या करेगा कि बैग चला जाएगा, काम करने बाहर चला जाएगा। वही आपकी सबसे बड़ी परीक्षा है। और वही जो है जिसने धैर्य अपनाया, जिसने आपा नहीं खोया, आज वो अपने पैर पे खड़ा है। और मैं बार-बार दोस्तों यही बोलती हूँ, बोलता हूँ कि मेरी कंटेंट ही मेरी पहचान है। दो चार वीडियो आप लोग देख लेंगे तो कंटेंट आपको समझ में आ जाएंगे। और जिनको भी हीरो से जीरो बनना है, जीरो से हीरो बनना है, एजुकेशन eGurukul को फॉलो कीजिए। हम अपने लिए नहीं बोलते हैं, हम आपके लिए बोल रहे हैं, क्योंकि हमको रिजल्ट देना है। हम रिजल्ट में विश्वास करते हैं, हम पढ़ाई में भी विश्वास नहीं करते हैं। वो पढ़ाई आपको देखना है कि हम कैसा पढ़ाते हैं, लेकिन रिजल्ट में हम जरूर विश्वास करते हैं कि अगर हम पढ़ाए हैं, ऑनलाइन टेस्ट लिए हैं, ऑनलाइन क्लास लिए हैं, ऑनलाइन टेस्ट का डिस्कशन करवाए हैं, तो निश्चित तौर पर जो है आपका सिलेक्शन होने से कोई रोक नहीं सकता है। हाँ, वो एक दो परसेंट जो है एक्सेप्शनल है कि कुछ ऐसे लाइफ में आ जाता है अकस्मात, ऐसा होता है, लेकिन उसको हम नज़रअंदाज करते चलते हैं फिर भी, लेकिन आपको गारंटी दे रहे हैं कि आपकी रिजल्ट होगी। पॉजिटिव वे में तैयारी करें। तो दोस्तों ये मेरा छोटा सा अनुभव था, आपने शेयर किया। आज तक हम daroga को लेकर के कभी भी हम जो है वीडियो आप लोग को नहीं बनाए थे और न बताए थे कि क्या-क्या किस चीज़ पर फॉलो करना है। लेकिन छोटी सी जो है आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको आप फॉलो कर लीजिए, एक माइंड में डाल दीजिए, और आपको अगस्त के लास्ट वीक में या सितंबर के फर्स्ट वीक में पुनः जो है तेईस सौ प्लस जो है आपका daroga आ रहा है। इसलिए आशा करते हैं कि आप लोग भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, खुदीराम बोस को याद करते हुए और राम प्रसाद बिस्मिल सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, उनको याद करते हुए आप लोग जो है एकदम पॉजिटिव वे में तैयारी कीजिए, मेहनत कीजिए और निश्चित तौर पर जो है आप लोगों का सफलता आपको मिलेगा। तो ठीक है दोस्तों, अच्छा लगे तो आप लोगों को हम वीडियो भी शेयर कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा, सब्सक्राइब तो आप लोग कर किए ही होंगे, नहीं किए हो तो आप लोग समझ लेंगे। ठीक है, इनकलाब जिंदाबाद।